हेलो फेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ सेयर करूंगे दही बड़े की रेसिपी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो सबसे पहले दही बड़ा बनाने के लिए हमें चाहिए उड़त दाल अगर आप उड़त दाल नहीं खाते हैं तो वीडियो म मिनिट के लिए धक के रख देंगे 15 मिनिट बाद इस पेस्ट में टेस्ट के कोडिंग नमक डाले और इसे अची तरह मिला ले इसके बाद कड़ाई में तेल गरम करें जब तेल गरम हो जाए तो राउंड सेप देकर इसको गूल गूल डो तियार कर लें जैसे हम पकोड़े तो इसे निकाल लेंगे फ्रेंड्स यहां मैंने एक बाउल में डेर गलास के करीब पानी डाला है आधी छोड़ी चमच नमक डालकर पानी को गुनगुना गरम करके रख लिया है उसमें इस सारे बड़े को डाल देंगे और थोड़ी देर बाद इसको पानी से निकाल चाहिए थोड़ा चमच को प्रेस करकर के इसको निकाल लेंगे आप देख सकते हैं पानी में मैंने थोड़ा थोड़ा प्रेस करकर के इस सारे बॉल्स को निकाल लिया है अब मैं दही में पानी डालकर यह और पानी को मिक्स कर लूंगी अब एक बाउल में बड़े डाल कर इसमें दही डालेंगे अब दही के उपर हरी धनिया की चटनी डालूंगी रोष्ट की हुई जीरा पाउडर डालूंगी रोष्ट की हुई लाल मीच पाउडर डालूंगी खट्टी मीठी इंगली की चटनी डालूंगी इसकी बहुत जल्द रेसिपी डालेंगी इंगली की चटनी की टेस्ट के एकॉर्डिंग काला नमक डालें अगर आपके पास काला नमक नहीं है इसकी जगा कोई भी नमक डाल सकते हैं तो तैयार है मेरा एस पांची दही बड़ा अगर आप उड़त डाल नहीं खाते हैं तो इसकी जगा आप मुंग डाल का इस्तमाल कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी बनता है मुंग डाल का दही बड़ा बहुत सारे लोग होते हैं जो उड़त डाल नहीं खाना पसंद करते हैं तो फ्रेंड्स आप घर पे दही बड़ा बने और खाएं और मुझे अपने प्यारे प्यारे कॉमेंट जरूर करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स रेस्पी के साथ तक के लिए बाई बाई फ्रेंड्स